कई लोगों के पूरे शरीर पर खुजली वाले दाने हो जाते हैं। ये बहुत परेशान करने वाला होता है क्योंकि रैशेज़ में बहुत खुजली हो सकती है और रुकने में काफ़ी समय लग सकता है। यहाँ बताया गया है कि आप घरेलू नुस्खों की मदद से कैसे रैशेज़ से छुटकारा पा सकते हैं। यहाँ चटकों से छुटकारा पाने के तीन तरीके दिए गए हैं। नारियल का तेल। नारियल के तेल में मजबूत एंटीसेप्टिक गुण होते हैं जो प्रभावी रूप से त्वचा पर चटके का इलाज कर सकते हैं। तेल की कुछ बूंदें लें और इसे प्रभावित जगह पर धीरे-धीरे मलें। ऐसा रोज़ाना करें और आप देखेंगे कि रैशेस दूर हो जाएंगे। ये त्वचा और खोपड़ी दोनों के लिए एक सुरक्षित मॉइस्चराइज़र है। Aloe vera. Aloe vera बहुत फ़ायदेमंद होता है। कुछ मात्रा में Aloe Vera का ताज़ा जेल निकाल ले और इसे एक कटोरे में रख ले। आपको बस इतना करना है कि अपनी त्वचा के दाने को पानी से धोकर साफ कर ले। फिर जेल को सीधे खुजली वाली जगह पर लगाएं। जेल को दाने पर रखें और ठीक से सोखने दें। ये ठंडक देगा और दाने को कम करेगा। आप इसे दिन में दो बार कर सकते हैं और आपको सुधार नज़र आएगा। Cold compress. एक साफ कपड़े का टुकड़ा ले, उस पर कुछ बर्फ़ के टुकड़े रखें और इसे दाने पर लगाएं। यदि आपके पास बर्फ़ नहीं है तो आप कपड़े को बर्फीले ठंडे पानी से गीला कर सकते हैं और कपड़े को दाने के ऊपर रख सकते हैं। ठंड प्रभावित क्षेत्र में रक्त के प्रवाह को सीमित करती है और खुजली को कम करती है, इसलिए अपने रैशेस के लिए Cold Compress का इस्तेमाल करें। तो ये थे तीन तरीके जिनसे घरेलू नुस्खों से रैशेस का इलाज किया जा सकता है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपने रैशेस पर क्या नहीं लगाना चाहिए। मैं आपको बताती हूँ। अपने शरीर पर चटकों को ना रगड़ें।
नहाते समय अगर आपको रैशेस है तो साबुन का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको रैशेस है तो गर्म पानी का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इससे खुजली और बढ़ सकती है। नहाने के बाद अपने शरीर को तौलिए से ना रगड़ें। अपने आप को सुखाने के लिए थपथपाएं। चटके पर सीधे कॉस्मेटिक लोशन या मलहम ना लगाएं। किसी भी कॉस्मेटिक या लोशन का उपयोग बंद कर दे अगर इससे आपको दाने हो गए हो तो। प्रभावित क्षेत्र को जितना हो सके हवा के संपर्क में रहने दें। ये थे छह बिंदु। तो इन घरेलू नुस्खों को अपना कर रैशेस का इलाज करें।